हेलो प्रेंड्स आज हो दमारी साथे शेयर करीज मसाला परोठा साथे एक दम काठे वाड़ी थापा स्टाल दम आलू नीराज तो काठे वाड़ी स्वात साथे एक दम स्पाइसी और टेस्टी स्पेशल दम मालू साथे मसाला परोठा बना आलू शेरू करीए नवी रेसिपी सिख्वा माटे नेहा कुक बुक गुजराती चैनल ने सब्सक्राइब करो अने साथे बेल आइकोन ने जरूर थी दबाओ नवा रेसिपी वीडियो साथी पेला जोवा माटे पंजाबी दमालू थी अलग काठियावडी स्टाइल स्पाइसी दमालू माटे मियाई या 500 ग्राम अने नंग मां अग्यार थी बार नंग जेटली नानी साइज नी बटेटी ली देली छे जो घर मां बटेटी ना होए तो तमें तेनी जग्याए मोटी साइज ना बटेटा ना चार भाग करी ने लई शको छो हावे अडी कप अथवा तो बटेटी डूबे तेटलू पाणी एड करी दईये साथे स्वाद प्रमाणे मीठू एड करी ने बधीज वस्तूने मिक्स करी लई तो बटेटी ने बाफती वक्ते मीठू एड करवा थी तिनो मोडो स्वाद वयो जाये छे तो बटेटा अद कच्रा बफाई गया छे हवे बटेटा गरम हुए त्यारे स्थेनी उपन नो छालनो भाग काटी ने बध्धाज बटेटा ने तयार करी लई तो हवे दा मालो माटे बाहार थी बटेटा ने क्रिस्पी कोटिंग देवा में यह तेल गरम करवा राखेलू छे अने हवे अद कच्रा बाफेला बटेटा मा थी एक बटेटा ने लई अने काटा नी मदद थी आर इतना बटेटा मा हॉल्स करी लई जिती बटेटा दमालो ना बध्धाज मसाला ने एकदम सारे ते एब्जॉब करी लिए अने हवे बटेटा ने तडवा माटे तेल मा एड करी दईये अने हवे मीडियम गेज नी फ्लेम पर बटेटा बाहर थी सेज गोल्डन ब्राउन थाई अने तेनी उपर क्रिस्पी कोटिंग थाई त्यां सुधी आपड़ तेने तड़ी लईये तो धाबा के रेस्टरेंट मां सवत थता दम आलू मां बटेटी ने तड़ी ने शाक मां एड करवा मावे चे पन जो तमारे तेल नो उच्छो उप्योग करवो होई तो फक्त बे मोटी चमचेटला तेल मां बटेटा ने सेलो फ्राई करी ने तमें आहर इतनों क्रिस्पी कोटिंग करी शको छो तो लगबग पांच मिनिट माज आपड़ा बटेटा एकदम सारी ते फ्राई थे ने धिनी उपर क्रिस्पी कोटिंग थे यो छे तो हवे तड़ा एला बटेटा ने जारामा लई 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 ये जेथी वधारानू बद्दूज तेल निकडी जाए तो हवे शाग बनावता पहला तेनी माटे स्पेश्यल काठियावडी स्टायल लसन नी चेटनी बनाव माटे मियाया साथी आंट जेटला लाल मर्चा ने थोड़ा गरम पाणी माँ पलाडी ने आर इतना सौफ्ट करीली देला छे तो हवे मर्क्राने पाणी माथी काडी ने मिक्षर ज्हार मा आड करी देले तो असुका मर्क्राने आर इतना पाणी माँ पलाडी ने लेवा थी तेननौझ तिखाश्ण भाग बद्दोज पाणी माँ वैयो जाए छे अने जो घर मा सुका मर्चा ना होई तो दमे तेनी जगे लाल मर्चु पावडर नो उप्योक पण करी शको छो साथे दस थी बार लसन नी कड़ी एक चमची जीरू स्वात प्रमाणे मीठू अने बद्धी जवस्तु ने ग्राइंड करवा माटे त्रोण मोटी चमची लू पाणी आट करी दईये औने बद्धी जवस्तु ने ग्राइंड करी लए तो बद्धी जवस्तु ग्राइंड थे ने आर इतनी लसन नी पेस तयार थेगे छे तो हवे शाक बनाओ माटे मीडियम गेस नी फ्लेम पर राखेला पैंड माँ बे मोठी चमचेलू तेल और बे मोठी चमचेलू घी आट करी देए तो हवे गी नी जेगाई बटर नो प्योग पन करी शको छो तो हवे सुका मसाला माँ एक चमची जीरू, त्रोंटी चाल लविंग, एक इच तशनो टुकडो, एक तमाल पत्र, बे एलची ना दाणा, आने अड़ती चमचेटली लीली भर्यारी ली देली छे साथे एक पींचेटली हींग एड़ करी ने, सुका मसाला ने तेल माँ सारी रिते सात्री लईये, जिते तेनी एक दमसालस फ्लेवर अपना शाक माँ एड़ थाए तो अपड़ो, 0 सारी रिते ककड़ी गयो छे, हवे में आईया, 3 मीडियम सैजनी डुंगली ने, जीनी सुधारी ली देली छे तेनी एड़ करी ने, डुंगली सेज ट्रांस्परेंट थाए, त्यां सुधी तेने सोते करी लईये तो लगबद 3 मिनिट माँ तमें जोई शको छो होगे, डुंगली सारी रिते सोते थेने ट्रांस्परेंट थाए गये छे तो हवे आ समय, 8 दी चमचेटली आदूनी पेस्ट, आने तयार करेली लसन नी पेस्टने एड करीने, तेल माँ सारी रिते साथरी लईये तबड़ी लसन नी पेस्ट सारी रिते सतड़ाई गये छे, अने तेनी साइट्स माथी तेल छोट्टू पढ़वालाई गुछे तो हवे गेस नी फ्लेम लोग करी दईये तो हवे मसाला मा वन फोर टी स्पून जेटलो हर्दर पावडर, आने मिया याँ एक चमचेलो कश्मेरी लाल मर्चू पावडरली देलो छे तो कश्मेरी लाल मर्चा थी शाक नो कलर एक दम सरसावा छे, अने तेमा तिखाश नो प्रमाण उच्छो गए छे साथे एक चमची धाना जीरू पावडर, अर्दी चमची सेकेला जीरानो पावडर, अने शाक ने ग्रेवी ने एक दम बजहार जेवी थिकने सफवा माटे मिया एक मोटी चमचेलो चणानो लोटली देलो छे तेव अवे दीमा गैस पर बद्दीज वस्तुने तेल माँ सार रिते साथरी लईए तेव पंजाबी स्टाइल दम आलू माँ ग्रेवी ने थिकने सफवा माटे काजुनो उप्योग करवा मावे छे पण आई आपणे फक्त एक मोटी चमचेतला चणाना लोटना उप्योग थी ग्रेवी ने एक दम थिक अने धाबा स्टाइल बनावसु तापड़ा लोट अने मसाला सार रिते सत्रैने तेनी साइट्स माथी तेल छुट्टू पढ़वा लाईगु छे आवे में आई या त्रोण मीडियम साइज ना टमेटा ने मिक्षे जार माँ पीसी ने थिनी आर इतना प्यूरे करीली देली छे तो मिक्षे जासी वाई तमे टमेटा ने खमणी थी खमणी ने पन लई शक्वो छो हावे टमेटा फटा फट कुक थाई जाए तिना माटे स्वात प्रमाणे मीठू एट करीने 32 वस्तूने मिक्स करी लाईए अनि हावे गेस नीफले मीडियम करी दाईए अनि धाकन धाकी ने ग्रेवी ने कुक करी लाईए तो ग्रेवी ने कुक करती वगते गेस नीफले मीडियम राखी औने वच्चे वच्चे तेने हलावता जवू जेती ते पैन ना तड़िये चोटे नहीं तो लगबग 5-3-7 मिनिट जे उठाए गियू छे हवे ठाकरने खोली लईये तो ग्रेवी नी कॉंटिटी पहला करता अर्धी थावानी साथे तेनी साइड्स माथी तेल छुट्टू पड़ी गियू छे मिन्स ते सारी रिते कुक थाई गए छे तो आवे दम आलोनी ग्रेवी ने क्रीमी टेक्षर देवा माटे मी या त्रोण मोटी चमचितलू सेज घाटू अने घर नो दही ली देलू छे तेने ग्रेवी माँ एड करी दईये अने ग्रेवी माँ सारी रिते मिक्स करी ने कुक करी लईये तो दही आड कही रापची गेस नी फ्लेम मीडियम टू लो राखी ने ग्रेवी ने सत्त धलावता रहेवू जेती दही एकदम सारी ते ग्रेवी मां मिक्स सही जाए अने जरा पन फाटे नहीं तो लगबग 2-3-3 मिनिट मां तमें जोई शको छो ओके दही ग्रेवी मां सारी ते भड़वा थी ग्रेवी क्रीमी टेक्षर साथे तयार थे गेए छे तो हवे आ समय एक चमचेली कसूरी मेथी ने हाथे थी क्रश करी ने एड करी देए साथे में एए एक चमचेली खांड ली देली छे खांड नाखवी टोटली ओप्षनल छे पर ते बध्धात स्वाद ने बैलेंस करे छे साथे अड़दी चमचेलो गरम मसाला पावडर एड करी ने बधीच वस्तुने मिक्स करी लए तबड़ी दम मालू नी एक दम थाबास्टाल ग्रेवी तयार थे गेछे तब ग्रेवी ने पथली करवा माते ध्री-फोर्थ कुप एटले के एक काप थी थोड़ू ओछु पाणी एड करी ने मिक्स करी लए अने पाणी माये बॉयलावा देए तो आवे 10 मालू माटे तयार करेला बटेटा ने ग्रेवी माँ ऐड करीने मिक्स करी लईये तो आवे बटेटा माँ ग्रेवी नी एकदम सव फ्लेवर ऐड थे जए, इटले गेसी फ्लेम मीडियम करी देए अने ठाकन ठाकी ने शाक ने 5-7 मिनिट मेटे कुक करी लईए तो लगबग 6-7 मिनिट जेव ठाकन ने खोली लईए तो तमें जोई शको छो के एक दम धाबा स्टाइल ग्रेवी नी फ्लेवर साथे अपनों दम आलू तयार ठाइग्यो छे तयार ठाइला शाको पर थोड़ा कोथ मिना पान स्प्रिंकल करी लगए तो जोत्ताज खानू मन थाई जै एव बैनू छे ने एकदम स्पाइसी याने टेस्टी काठियावडी स्टाइल दम आलू तो हवे दम आलू साथे खानी मज्जा आवे तेवा टेस्टी मसाला परोठा बनावा मिया या बेक अपजेटलो खाउनों लोटली देलो छे तापड़े रेग्यूलर रोटली के थेपला करवा माठेचे लोट वापरता होई तेजली देलो छे हावे तेमा मसाला मा वनफोर्टी स्पून जेटलो हर्दर पाउडर अर्थी चमची लाल मर्चू पाउडर एक चोथाई चमची जेटलो जीरू एक चोथाई चमची जेटलो अजमो एक चमची आदूनी पेस्ट अर्थी चमची जेटलो गरम मसाला पाउडर एक चमची में थी पुदी और नंधा पान गुंघ कर दीई तेक माँद में थी पूदी ना पान आँ गरमा कोदमीर के फूदी ना पान ना अंवी तो तमें तीना वकर पंड फक्त मसाला थी परोठा बनावी शको छो हवे मोल माटे बे मोटी चमचेलू तेल एड करी दहिये अने हात नी मदती मसाला ने लोट माँ सारी रिते मिक्स करी लईये तबड़ा मसाला सार रिते मिक्स थाई गया चे हवे मिया यह थ्री फोर्थ कप एलेगे एक कप थी थोड़ू ओछु घर नू अने सीच खाटू दही लिदेलू चे तेने एड करी न मिक्स करी लईये तो दही ने लोट माँ एड करवा थी अपड़ा परोठा खामा एकदम सौफ्ट बने चे तो दही लोट माँ एड थैया पची लोट आर इतना थोड़ो बन्धावा लाईगो छे पन लोट ने बांधवा माटे थोड़ू पाणी एड करीने सेमी सौफ्ट एटले के ना वदू पड़तो कठण के ना वदू पड़तो धीलो लोट बन्धी लेगे तो आर इतनो लोट बन्धवा माटे मारे फक्त त्रोण मोटी चमची चेटलाच पाणी नी जहरूर पड़ेली छे तो हवे लोट ड्राई ना थाए तेना माटे तेनी पर थोड़ू तेल लगावी देए अने तेने ढाकी ने 10 थी 15 मिनिट माटे रेस्ट आपी देए जिते एकदम सारे ते सेट थाए तो 10 थी 15 मिनिट थाई गये छे हवे लोट ने जोई लई लई जोई लई जोई शको छो हो के लोट उपर आर इतना थोड़ा डौट सावी गया छे मिन्स ते सारे रेते सेट थेगयो छे तो हवे फर ही पाचो तेने एक मिनिट माटे मसरी लई ए अने हवे परोठा बनाव माटे एक मीडियम साइज ना लुवा ने हाथ मा लई अने राउंड छेप आपी देए अने हवे लुवा ने owण माटे लै लई लई ए तो हवे फोड़ो कोरोण लोट लुवा आ पड़ स्प्रिंकल करी लुवा ने लोट थी कोट करी लई है अने हवे वेलान नीमद थी पहला तेने मीडियम साइज ना राउंड छेप मां वणी लई लई तो मीडियम साइज मां राउंड ठेप नू परोठु वणाई गयो छे तो में आ परोठा ने आ रिते पड़ खाई शको छो पाण हूँ तेने थोड़ा पड़ वड़ा करवा माटे अर्धी जम जेटलू गी परोठा उपर एड करी तेने हाथ नी मदधी स्पρέट करी लाईए तो यहादा में गी नी जेगाये तेल नंउपयोपन करी शकम расск circus हवे उपर थी थोड़ो कोरो लोड़ सुप्रिंकल करी परोठा ने फोल्ड करी लाईए आने हवे फरी पाचु तेनी पर थोड़ू गी आने थोड़ो कोरोलोड स्प्रिंकल करी परोठा आने फोल्ड करी ने आर इतना त्रीकोंड शेप मा वाड़ी लईए तो तमें जोई शाको चो के परोठामा एकदम सरस लेयर तयार थिया चे तो तमें जोई शाको चो के परोठा पर आर इतना थोड़ा बबल्स थाई छे तो हवे तवी थानी मदद थी तेने फेर वी लईए आने उपणनी बाजुए अरदी चमचेटलू घी लगावी ने परोठा ने बनने बाजु सारी रिते सेकी लईए तो परोठा ने सेक्ती वक्ते गेस्ती फले मीडियम राखवी छेथी ते एकदम सारी ते सेकाई आने थेना पड़पन छुटा पड़े तो तमी जोई शाको चो क्याबड़ परोठू बनने बाजु थी एकदम सारी ते सेकाई गई उछे तो हवे तयार थेला परोठा ने प्लेट मा लई लईए तो दामालू साथे खानी मज़ा आवे तेवा सूपर टेस्टी मसाला परोठा तयार थे ग्या छे तो गर मा रहेली सिंपल सामगरी थी पंजाबी दामालू ने टक कर मारे तेवू एकदम काठ्या वड़ी धाबा स्टाइल दामालू साथे मसाला परोठा ने घरे बनावा मटे लखेली रेसिपी जोती होई तो मैं वेबसाइट ने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मां आप तो फरी मढ़िये एक नवी रेसिपी साथ है